यूरी बनाज हम बना रहा है बहुती लजीज बहुती जायकेदार टमाटर गोश और टमाटर गोश हम बनाएंगे सहरी के लिए तो आप सबको रमजान बहुत-बहुत मुबारा को बहुत इतनी आसान और सिंपल रेसिपि आज हम आपको देने चाहरा है फटा-फट बन जाती लेगे हैं और इसका टेश्ट बहुती जाथा जबरदस्त होता है तो हम इसको बनाना शुरू करते हैं इसके लिए हमने ले कुल स्थ थोड़े कच्छे तंदर पिते बिलकुल नबनाए स्चिणी डौक और्ट हमने च मतली दमें इन को खळे कुकर ले लिया है कुकर में अच्छी तरह से दो लिया है और इसमें डॉल देंगे यहां लिया है याल प्रम्द्रशन दरक्वाई है the छे कब दरखिए और एक चमच है लचल कि यह इसमें हम डाल देंगे सब सर्सो का सब्सक्राइब इसको अश्रों कोमीव सब्सक्राइब कर B मिछ देंगмотр कि यहा你 सब्सक्राइब इसका पानी शुट जाएगा फिर सीटी लगा देंगे फिर हम आपको दिखाते हैं हमने बिना पानी डाले और गेस को अना सिलो कर दिया था और हमने एक सीटी लगा दिये इसमें फिरी देखिए मटन हमारा अच्छे तरह से भूनने लगा है और इसको हम थोड़ा सा और भून तो यह देखिए थोड़ा सा भूल लेते हैं खिर आपको दिखाते हैं तो यह देखिए मटन बहुत अच्छे काना से भून गया है बिल्कु पच्छे मसालों कि इसके बिल्कुछे ले गई है एक गिलास में इसके अंदर पानी डाल दिया है और बस इसमें आप में दो सीट तो यह दो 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 चाहिए और लगा दो मसाला वागारा हमारा बहुत अच्छे से भून गया है और टमाटन डालके बस थोड़ा से पकाई में इसको तो आप मैं दो सीटी लगा गा गए इस तरन सा थोड़ा सा पानी इसके अंदर बचाए है तो हमें इसको बिल्कु पुछ साथ महरी में चे भी डाल देंगे, यह बहुत ही जादा टेस्ट रखता है, इसके अंदर बहुत ही लजीज होता है, और बहुत मज़ेगा लगता है, इसलिए हम जोचे सहरी के लिए यह बना रहे हैं, आप इसको बना का जबू देखिए, और हम ऐसी ही आसान विकुल आसान त आपको बताएंगे, रमजान में जो खाने में भी टेस्टी लगें और बहुत जल्दी फटा-फट बन जाए, तो यह कितनी जल्दी बन गया है, और इसको मसाला भूलने की प्यास को फ्राइ करने की और ज्यादा इसमें इस तरह से महनद करने को को ज़रूत नहीं है, आप तो इसी तरह चड़ा, इसमें इसी तरह चड़ाने में टेस्ट आता है, कच्छी प्यास का बहुत अच्छे इसमें टेस्ट आता है, तो इसको प्यास को फ्राइ करने की ज़रूत नहीं है, तो यह देखिए, टमाटर हमने इसमें डाल दी है, पानी नी डालेंगे इसमें और और यह देखिए टामाटर गोश हमारा कितना लजीज, टेस्टी, मज़दार बन कर तयार हो गया है, तो इस तरह से आप टामाटर गोश आप बना कर ज़रूर देखिए, और हमने थोड़ा सा यह रसीला रखा है, यह बहुत ज़्यादा मज़े का लगता है, अगर आप चाहें तो इसको बिल्कुल खुशक रख सकते हैं, ज़्यादा भूश सकते हैं, तो आप हमारे श्टाइज से टामाटर गोश बना कर ज़रूर देखिए, बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा, मिल्ट फिराओंगी, एक ने रेसिपी लेकर तब तक के लिए, अल्दा हाफीज, झाल, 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 झाल,